Hello friend, welcome to my channel. किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए HISTORY का भी ये वीडियो बहुत हेल्पफुल रहेगा। आप पूरा वीडियो ज़रूर देखना एंड आप बस ईयरफोन लगाइए एंड मैं जैसे जैसे आपको बोल रही हूँ उस तरह से आप सुने, क्योंकि ये जो मेरा वीडियो है कि कृष्ण रेड्डी का हो गया और फास्ट ट्रैक का हो गया और फिर जो भी हमारे जे N C R T based N C R T based का भी इसमें बहुत सारा वन लाइनर क्वेश्चन आंसर है जिसे हम लोग पढ़ेंगे आज। और आप इसे अच्छे से वीडियो देखेंगे तो आपका सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो ठीक है, तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। भारत का जो HISTORY है उसको तीन पार्ट में बांटा गया है। पहला हो गया प्राग ऐतिहासिक काल, दूसरा हो गया अर्ध ऐतिहासिक, तीसरा ऐतिहासिक। प्राग ऐतिहासिक काल को भी तीन भागों में बांटा गया है, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल। पूरा पाषाण काल जिसे अज्ञात काल भी बोला जाता है, ये आठ हज़ार ईस्वी पूर्व है और मध्य पाषाण काल आठ हज़ार ईस्वी से लेकर चार हज़ार ईस्वी पूर्व तक है और नौ पाषाण काल चार हज़ार ईस्वी पूर्व से लेकर पच्चीस सौ ईस्वी पूर्व तक है। अर्ध ऐतिहासिक को दो भागों में बांटा गया है, सिंधु घाटी सभ्यता और वैदिक कालीन सभ्यता। सिंधु घाटी सभ्यता हो गया पच्चीस सौ ईस्वी से पंद्रह सौ ईस्वी तक और वैदिक कालिक हो गया पंद्रह सौ ईस्वी से छः सौ ईस्वी तक। और वैदिक कालिक को भी दो भागों में बांटा गया है, पहला हो गया ऋग्वेद और दूसरा उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल को पंद्रह सौ से लेकर एक हज़ार ईस्वी तक बांटा गया है और उत्तर वैदिक काल को एक हज़ार ईस्वी से लेकर छः सौ ईस्वी तक बांटा गया है। तीसरा हो गया ऐतिहासिक काल। ऐतिहासिक काल को भी तीन भागों में बांटा गया है, जो हो गया प्राचीन काल, दूसरा हो गया मध्यकालीन भारत, तीसरा हो गया आधुनिक का भारत का इतिहास। प्राचीन भारत का इतिहास छः सौ ईस्वी से लेकर सत्रह सौ बारह ईस्वी तक है। मध्यकालीन का सत्रह सौ बारह से लेकर अठारह सौ अंठावन तक है और आधुनिक का है अठारह सौ अंठावन ईस्वी से लेकर पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक का है। प्राचीन काल को छः भागों में बांटा गया है। पहला हो गया महाजनपद काल, जिसको छठी शताब्दी पूर्व माना गया है, और दूसरा हो गया मग, मगध साम्राज्य। मगध साम्राज्य को छः सौ ईस्वी से लेकर तीन सौ ईस्वी तक रखा गया है। और तीसरा हो गया मौर्य साम्राज्य, जो तीन सौ तेईस ईस्वी से लेकर एक सौ चौरासी ईस्वी पूर्व, एवं संगम काल भी इसी में है, चेर, पांड्या और चोल का। और फिर हो गया मौर्य उत्तर काल। मौर्य उत्तर काल हो गया एक सौ चौरासी ईस्वी से लेकर तीन सौ उन्नीस ईस्वी तक। और गुप्त काल हो गया तीन सौ उन्नीस ईस्वी से लेकर पाँच सौ पचास ईस्वी तक। और फिर आ गया लास्ट में हर्षवर्धन काल, ये आपका छः सौ छः ईस्वी से लेकर छः सौ सैंतालीस ईस्वी तक माना गया है।
मध्यकालीन भारत को भी दो भागों में बांटा गया है, पहला पूर्व मध्यकालीन, दूसरा है उत्तर मध्यकालीन। पूर्व मध्यकालीन को आठवीं से तेरहवीं शताब्दी तक रखा गया है और उत्तर मध्यकालीन को तेरहवीं से अठारहवीं शताब्दी तक रखा गया है। पूर्व मध्यकालीन को तीन भागों में बांटा गया है, उत्तर भारत, दक्कन, दक्षिण भारत। उत्तर भारत में हो गया दिल्ली सल्तनत, मुगल और चौहान वंश, और दक्कन में हो गया विजयनगर। विजयनगर ये तो शायद UPSC JPSC में पढ़ना है, बाकी ये TET वगैरह में नहीं इसका पूछा जाता है। और दक्षिण भारत का हो गया चेर, पांड्या, चोल, पल्लव वंश का होता है। और फिर उत्तर मध्यकालीन को भी तीन भागों में बांटा गया है, उत्तर भारत, दक्कन और दक्षिण भारत। उत्तर भारत में है गया राजपूत, पाल, प्रतिहार, और दक्कन में हो गया चालुक्य, राजकूट, और दक्षिण भारत का हो गया पांड्या और चोल। इस तरह से भारत का इतिहास को बांटा गया है। प्राग ऐतिहासिक काल किसे कहते हैं? प्राग ऐतिहासिक काल वह काल है जिसके लिए कोई लिखित सामग्री उपलब्ध नहीं है और जिसमें मानव का जीवन अपेक्षाकृत और पूर्णतः संभव नहीं था। प्राग ऐतिहासिक काल कहलाता है। इस काल का इतिहास पुरातात्विक साध्यों से ज्ञात होता है। इस काल को तीन भागों में बांटा गया है, जैसे मैंने आपको बताया था कि पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल। अब आर्ध ऐतिहासिक काल किसे कहते हैं, इसके बारे में पढ़ेंगे। प्रमाण तो है लेकिन या तो वो अपुष्ट है या फिर उसकी ढूंढ लिपि को समझना कठिन है। मतलब कुछ साक्ष्य मिले हैं लेकिन उस जो लिपि है उसको आज तक कोई लिपि को पढ़ नहीं पाया है, इसलिए इसको अर्ध ऐतिहासिक काल कहते हैं। ठीक है, इस काल के इतिहास लेखन के लिए साहित्य एवं पुरातात्विक स्रोत दोनों पाए गए हैं और इस काल के अंतर्गत पच्चीस सौ ईस्वी से लेकर छः सौ ईस्वी के मध्य में इन्हें रखा गया है। अब आ गया ऐतिहासिक काल। ऐतिहासिक काल जिस काल के लिए लिखित सामग्री उपलब्ध है और इसे मानव सभ्य बन चुका था, इस काल के अंतर्गत 600 ईस्वी से बाद का काल आता है, इसे ऐतिहासिक काल कहते हैं। अब पुरातात्विक स्रोत जो मिले हैं, पुरातात्विक स्रोत के बारे में हम पढ़ते हैं। प्राचीन काल के अधिकतर अभिलेख किस पर खुदे मिले हैं? तो पत्थर या धातु की चादर पर ये अभिलेख खुदे मिले हैं। नेक्स्ट है, भारत की हिंदी, पंजाबी, बंगाली, गुजराती, मराठी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ आदि सभी भाषाओं की लिपियों का विकास किस लिपि से हुआ है? तो ये होगा ब्राह्मी लिपि से हुआ है। उत्तर पश्चिमी भारत में मिले अशोक के कुछ अभिलेख किस लिपि में है? तो ये खरोष्ठी लिपि में है। खरोष्ठी लिपि फारसी लिपि की भांति लिखी जाती है, ये दाएं से बाएं की ओर लिखी जाती है।
गुप्त काल से पहले की अधिकतर अभिलेख किस भाषा में है? तो ये प्राकृत भाषा में है। ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सारा आप याद कर लीजिएगा। गुप्त एवं गुप्तोत्तर काल के अधिकतर अभिलेख किस भाषा में है? तो ये संस्कृत भाषा में है। पुष्यमित्र शुंग ने अश्वमेध यज्ञ किए थे, यह किससे ज्ञात होता है? यह पतंजलि के महाभाष्य से ज्ञात होता है। एशिया माइनर में किस स्थान पर लगभग चौदह सौ ईस्वी पूर्व का संधित पत्र अभिलेख मिला है? तो बोगजकोई नामक स्थान पर मिले हैं। भारत के प्राचीनतम सिक्के पर अनेक प्रकार के चिन्ह उत्कीर्ण हैं। जिन सिक्कों पर किसी प्रकार के चिन्ह नहीं है ऐसे सिक्के क्या कहलाते हैं? ऐसे सिक्के को आहत सिक्के बोलते हैं, जो किसी प्रकार के चिन्ह नहीं उस पर रहते हैं। जावा में नवीं शताब्दी में महायान धर्म बहुत लोकप्रिय हो गया था, इसका पता किसने लगाया था? तो जावा के स्मारक बोरोबुदुर ने लगाया था। मध्य भारत में भगवत धर्म विकसित होने का प्रमाण यवन राजदूत हेलियोडोरस ने किस स्तंभ लेख से मिला है? तो ये बेसनगर विद्या के गरुड़ स्तंभ से मिला है। सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र किस अभिलेख में है? तो हाथी गुफा अभिलेख में भारत का जिक्र है। सर्वप्रथम दुर्भिक्ष की जानकारी देने वाला अभिलेख है तो सोहगौरा अभिलेख से इसकी जानकारी मिली है। रेशम बुनकर की श्रेणियों की जानकारी किससे प्राप्त होती है? मंदसौर अभिलेख से प्राप्त होती है। सर्वप्रथम सिक्के पर लेख लिखने का कार्य किस शासक ने किया था? यवन शासक ने किया था। सर्वप्रथम भारत में होने वाले हूण आक्रमण की जानकारी किस लेख से प्राप्त है? तो ये भीतरी स्तंभ लेख से प्राप्त है। अभिलेखों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो इथिग्राफी कहलाता है। अब साहित्यिक स्रोत के बारे में जानेंगे। साहित्यिक स्रोत ऋग्वेद के आठवें मंडल की हस्तलिखित रचनाओं को क्या कहा जाता है? तो खिल कहा जाता है। वामनावतार के तीन पगों के आख्यान का प्राचीनतम स्रोत ऋग्वेद से मिला है। ऋग्वेद से किसकी राजनीतिक प्रणाली एवं इतिहास के बारे में जानकारी मिली है? तो ये आर्यों की जानकारी मिली है। ऋग्वेद में कितने मंडल है? तो ऋग्वेद में दस मंडल है। चातुर्वर्ण समाज की कल्पना की आदि स्रोत किस वेद में है? तो ऋग्वेद के दसवें मंडल में वर्णित पुरुष सूक्त में है। इंद्र के लिए 250 तथा अग्नि के लिए 200 ऋचाओं की रचना किस वेद में की गई है? तो ऋग्वेद में की गई है। वैदिक काल के अंत में वेदों का अर्थ ठीक प्रकार से समझाने के लिए किसकी रचना की गई है? तो वेदांग की की गई है। वेदों के कितने अंग हैं? तो वेदों के छह अंग हैं, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। ऐसे सूत्र जिसमें विधि और नियमों का प्रतिपादन किया गया है क्या कहलाता है? कल्प सूत्र। कल्प सूत्रों के कितने भाग हैं? तो कल्प सूत्र के तीन भाग हैं, स्रोत सूत्र, गृह सूत्र और धर्म सूत्र। स्रोत सूत्र में किसकी उल्लेख है? तो यज्ञ संबंधित नियमों का उल्लेख है। गृह सूत्र में किसकी उल्लेख है? तो मनुष्यों के लौकिक तथा पारलौकिक कर्तव्यों का विवेचना है। धर्म सूत्र में किसकी उल्लेख है? धार्मिक, सामाजिक एवं राजनीतिक कर्तव्यों का उल्लेख है। व्याकरण ग्रंथों में सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ कौन सी है? तो पाणिनिकृत अष्टाध्यायी है। ईस्वी पूर्व दूसरी शताब्दी में पतंजलि ने अष्टाध्यायी पर महाभाष्य नामक टीका लिखा, जिससे हमें किनके बारे में जानकारी मिलती है? तो पुष्यमित्र शुंग के बारे में जानकारी मिलती है। निरुक्त ईस्वी पूर्व पाँचवीं शताब्दी में की रचना किसने की? यास्क ने की थी। सूत्र साहित्य के बाद किसकी रचना हुई? तो स्मृति की रचना हुई। सबसे प्राचीन स्मृति कौन सी है? तो मनु स्मृति है। बौद्ध साहित्य और जैन साहित्य। सबसे प्राचीन बौद्ध ग्रंथ कौन सा है? सबसे प्राचीन बौद्ध ग्रंथ कौन सा है? तो त्रिपिटक बौद्ध ग्रंथ है। प्राचीन भारत के सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन की जानकारी किससे मिलती है? तो प्रारंभिक बौद्ध साहित्य से मिलती है। बुद्ध के पूर्व जन्म की जानकारी किसमें वर्णित है? जातक में वर्णित है। किस जैन ग्रंथ में महावीर के जीवन कृतिकों तथा अन्य समकालीनों के साथ उनके संबंधों का वर्णन मिलता है? तो भागवती सूत्र में मिलता है। विदेशी यात्रिकों का वर्णन। विदेशियों के वृत्तांतों के विवेचना को तीन भागों में विभाजित किया गया है, यूनान और रोम के लेखक, दूसरा है चीन के लेखक और तीसरा है अरब के लेखक। यूनान और रोम के लेखकों में सबसे प्राचीन वेदांत किसके हैं? हेरोडोटस और टिसियस के हैं। इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? इतिहास का पिता हेरोडोटस को कहा जाता है। हेरोडोटस द्वारा लिखित पुस्तक का नाम क्या है? तो हिस्टोरिका। किसके द्वारा लिखित पुस्तक है? तो मेगास्थनीज के द्वारा लिखित पुस्तक है। मेगास्थनीज सेल्यूकस के राजदूत के रूप में किसके दरबार में रहा था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रहा था।
एक अज्ञात यूनानी लेखक ने 80 ईस्वी के लगभग भारतीय समुद्र तट की यात्रा की। उसने अपने वर्णन में भारतीय बंदरगाहों के नाम तथा इसके आयात और निर्यात की जानकारी वाली वस्तुओं के नाम लिखे हैं। इन सब का वर्णन किस पुस्तक में मिलता है? तो इसका आंसर हो जाएगा Periplus of the Erythraean Sea में मिलता है। टॉलमी की किस पुस्तक से 150 ईस्वी के आसपास के बारे में पूछ रहा है। टॉलमी की किस पुस्तक से प्राचीन भारतीय भूगोल और वाणिज्य की जानकारी मिलती है? तो जियोग्राफी पुस्तक से भारत के प्राचीन भारत के भूगोल वाणिज्य की जानकारी मिलती है। किस लेखक ने मेगास्थनीज के वर्णन को काल्पनिक माना है? स्ट्रोबो ने मेगास्थनीज के वर्णन को काल्पनिक माना है। नेचुरलिस हिस्टोरिका भारत और इटली के बीच होने वाले व्यापारिक संबंधों की जानकारी देती है। यह पुस्तक किसके द्वारा लिखित है? तो प्लिनी के द्वारा लिखित है। चीनी यात्रियों का वृत्तांत। चीनी यात्रियों में सबसे अधिक महत्वपूर्ण वर्णन किनका है? फाह्यान, युआन च्वांग और इत्संग के वर्णन है। फाह्यान पाँचवीं सदी ईस्वी के में भारत आया था और और चौदह वर्ष भारत में रहा। उसने विशेष रूप से बौद्ध धर्म की स्थिति के विषय में लिखा। वह किसके शासनकाल में आया था? तो वह चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था। गुप्त काल में भारत की सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक स्थिति की जानकारी फाह्यान की किस पुस्तक से मिलती है? तो फूको की के पुस्तक से मिलती है। हेंगसोंग किसके शासनकाल में आया था? तो हेंगसोंग हर्षवर्धन के समय में आया था। अरबी लेखक सुलेमान नौवीं शताब्दी ईस्वी के मध्य में भारत आया था। उसने किसके बारे में लिखा था? पाल और प्रतिहार राजाओं के विषय में लिखा था। अल मसूदी जिनके राजकूटों राजाओं की महत्ता के विषय में लिखा, भारत कब आया था? तो नौ सौ इकतालीस ईस्वी में भारत आया था भारत आया था। अरबी लेखकों में सबसे प्रमुख अलबरूनी था। वह किसकी समकालीन था? तो वह महमूद गजनवी की समकालीन था। अलबरूनी ने अपने किस ग्रंथ में भारत का बहुत तर्कसंगत और पूर्ण वर्णन लिखा है? तो तहकीक उल हिंद में भारत का बहुत तर्कसंगत और पूर्ण वर्णन लिखा है। सी यू की पुस्तक की रचना किसने की है? तो हेंगसोंग ने की है। ठीक, प्राग ऐतिहासिक काल के बारे में पढ़ेंगे। तात्विक भारत में पुरापाषाण काल से संबंधित पुरातात्विक खोज की शुरू करने का श्रेय किसे जाता है? तो रॉबर्ट ब्रूस फुट को जाता है। भारत में पुरापाषाण काल के संबंधित पुरातात्विक खोज की शुरू करने का श्रेय रॉबर्ट बुर्सफुट को दिया जाता है। भारतीय भूवैज्ञानिक संरक्षण के रॉबर्ट बुर्सफुट ने वर्तमान तमिलनाडु राज्य के चिंगलपुर जिले के पलवमपुरम नामक पुरा स्थल से 30 मई अठारह ईस्वी को लेटेराइट के जमाव से हस्त कुठार खोज निकाला था। जिस काल की जानकारी के लिए लिखित या प्रमाणित सामग्री प्राप्त नहीं है उस काल को क्या कहा जाता है? प्राग ऐतिहासिक काल कहा जाता है। आधुनिक मानव का विकास किससे हुआ? तो प्राइमेट्स से हुआ। प्राइमेट्स का अर्थ क्या है? नर मानव। इसके अंतर्गत बंदरों, लंगूरों, वन मानुषों तथा इसके स्तनधारी जीवों में शामिल किया जाता है। किस काल की जानकारी के लिए लिखित और प्रमाणित साध्य उपलब्ध है उस काल को क्या कहा जाता है? उस काल को ऐतिहासिक काल कहा जाता है। प्राग ऐतिहासिक काल के जो औजार और हथियार प्राप्त हुए हैं वो पत्थर पाषाण काल के हैं, इसलिए मानव इतिहास के प्रारंभ काल को किसकी संज्ञा दी गई है? उसको पाषाण काल की संज्ञा दी गई है। अब प्राग ऐतिहासिक काल का विभाजन देखेंगे। प्राग ऐतिहासिक काल को दो भागों में बांटा गया है, पहला पाषाण युग और दूसरा धातु युग, उसको कांस्य युगीन भी बोलते हैं। पाषाण युग को तीन भागों में बांटा गया है, पूरा पाषाण, मध्य पाषाण और नवपाषाण। पूरा पाषाण का मतलब है प्राचीन पत्थर युग और मध्य पाषाण का मतलब है मध्य पत्थर युग और नवपाषाण का मतलब है नवीन पत्थर युग। तो पूरा पाषाण का खोज रॉबर्ट बुर्सफुट ने किया था। मध्यकाल की खोज जॉन इवांस ने किया था और नवपाषाण काल की खोज डॉक्टर प्राइमरोज ने किया था। तीन भागों में बांटा गया, ताम्रलिपि कालीन युग, कांस्य युग और लौह युग। ताम्र तांबा प्लस पत्थर इक्वल टू ताम्र और कांस्य युगीन मतलब तांबा प्लस टीन, इससे कांस बनता है, उसको कांस्य युगीन बोलते हैं। और लौह ही हो गया। पाषाण काल में आखेटक और संग्रहालय की खोज हुई थी और मध्य पाषाण काल में पशुपालन स्टार्ट हो गया था और नव पाषाण काल में कृषि का आविष्कार हुआ था और कालीन युग में तांबे का प्रयोग हुआ था और कांस्य युग में कांस्य का प्रयोग सिंधु घाटी सभ्यता में हुआ था और लौह युगीन में लोहे का प्रयोग वैदिक कालीन सभ्यता में हुआ था। घाटी एवं हड़प्पा सभ्यता के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे।
इस सभ्यता के लिए साधारण तीन नामों का प्रयोग किया जाता है, सिंधु सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता और हड़प्पा सभ्यता। इन तीनों शब्द का एक ही अर्थ है। हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त 2500 ईस्वी पूर्व से 1500 ईस्वी पूर्व तक है। सिंधु घाटी सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले थे? सुरकोटदा में मिले थे। सिंधु घाटी स्थल में कालीबंगा किस प्रदेश में है? तो राजस्थान में है कालीबंगा। किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? तो सेल खाड़ी की मुद्राओं का निर्माण करने के लिए प्रयोग किया गया था। हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? तो हड़प्पा सभ्यता कांस्य युगीन थी। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो व्यापार था। हड़प्पा सभ्यता के निवासी कौन थे? तो शहरी निवासी थे। सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए गए थे? तो पक्की ईंटों से बनाए गए थे। हड़प्पा वासियों किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? तो कपास। हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन है? तो दयाराम साहनी है। सिंधु सभ्यता का पतन नगर बंदरगाह कौन सा है? तो लोथल है। पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया कि सिंधु घाटी के लोग माप और तौल से परिचित थे। यह खोज कहाँ पे हुई थी? तो ये लोथल में हुआ था। मोहनजोदड़ो का किस एक अन्य नाम से जाना जाता है? तो मृतकों का टीला के नाम से जाना जाता है। हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम सिंधु घाटी सभ्यता है। कपास का उत्पादन सर्वप्रथम सिंधु क्षेत्र में हुआ, जिसे ग्रीक या यूनान के लोगों ने किस नाम से पुकारा? तो सिंडन के नाम से पुकारा था। सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है अपने नगर नियोजन के लिए जानी जाती है। भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर कौन था? तो हड़प्पा था। भारत में चांदी की उपलब्ध के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ मिलते हैं? तो ये हड़प्पा संस्कृति में मिले हैं। हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंध प्रणाली का पता कहाँ चलता है? तो ये धौलावीरा में पता चलता है। हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई थी? तो उन्नीस सौ इक्कीस में हुई थी। सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में किस स्थल में घरों में कुओं के अवशेष मिले हैं? तो मोहनजोदड़ो में मिले हैं। किस पशु की आकृति जो मुहर पर मिली है जिससे ज्ञात होता है कि सिंधु घाटी एवं मेसोपोटामिया की सभ्यता के मध्य व्यापारिक संबंध थे? तो बैल में, बैल की आकृति में मुहर मिली है। हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति कैसी थी? तो उचित समाजवादी थी। हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का साक्ष्य कहाँ मिला है? तो कालीबंगा में मिला है।
सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? तो कालीबंगा से मिला है। स्वतंत्रोत्तर भारत में सबसे अधिक संख्या में हड़प्पाकालीन हड़प्पाकालीन स्थलों की खोज किस प्रांत में हुई थी? गुजरात में। गुजरात में सबसे ज़्यादा हड़प्पाकालीन स्थल की खोज हुई है। किस हड़प्पाकालीन स्थल से नृत्य मुद्रा वाली स्त्री का कांस्य मूर्ति प्राप्त हुई है? तो मोहनजोदाड़ो से प्राप्त हुई है। किस हड़प्पाकालीन स्थल से युगल सावधान के साक्ष्य मिली है? तो मोहनजोदाड़ो का विशाल स्नानागार है, जहाँ पे ये पक्की ईंटों से इसका निर्माण किया गया है। इसके बारे में भी पढ़ लेते हैं। यह मोहनजोदाड़ो का सर्वाधिक प्रसिद्ध स्मारक था। इसका निर्माण पक्की ईंटों से दुर्ग क्षेत्र में किया गया था। इस विशाल स्नानागार का उपयोग सार्वजनिक रूप से धर्मानुष्ठान संबंधित स्नान के लिए होता था। पुरोहित राजा की मूर्ति। यह मूर्ति मोहनजोदाड़ो की खुदाई से प्राप्त हुई है। पुरोहित का मूर्ति प्राप्त हुआ है मोहनजोदाड़ो की खुदाई से। पशुपति मुहर। आरंभिक धार्मिक ग्रंथ ऋग्वेद में रुद्र नामक देवता का उल्लेख मिलता है, जो बाद में पौराणिक कथाओं में शिव के लिए प्रयुक्त नाम है। लेकिन शिव के विपरीत रुद्र एवं ऋग्वेद में ना तो पशुपति और ना ही एक योगी के रूप में दिखाया गया है। ये पशुपति का मुहर का निशान में मिला है। यूँ तो विभिन्न स्थिति निर्धारक तकनीकों का उपलब्ध है, परंतु भारत तथा अन्य देशों में जो पद्धति सुगम प्रयोग में दृष्टि से व्यापक रूप से अपनाई गई है वह है रेडियो कार्बन तिथि निर्धारक निर्धारण पद्धति। इससे हमें कई सालों का तिथि का निर्धारण मिल जाता है कि मान लीजिए कहीं भी अवशेष प्राप्त हुए हैं तो उसका तिथि का निर्धारण हम यही रेडियो कार्बन तिथि से करते हैं। रेडियो कार्बन तिथि निर्धारित पद्धति का प्रयोग किसके लिए कर सकते हैं? केवल ऐसे वस्तु के लिए जिसमें कार्बन मौजूद हो। कार्बन डेटिंग से पचास हजार वर्ष तक की जीवाश्मों की आयु आसानी से ज्ञात की जा सकती है, जिसमें पुरानी वस्तुओं की आयु ज्ञात करने के लिए यूरेनियम डेटिंग का प्रयोग होता है। ईसा पूर्वी तीसरी शताब्दी से ही कश्मीर में एक समृद्धि नवपाषाण संस्कृति रही है। अब तक इससे संबंधित सबसे महत्वपूर्ण स्थल का पता चला है वह है बुर्जहोम। उत्तर प्रदेश में कहाँ से वन और कृषि जन दोनों प्रकार का चावल मिलने का विवरण प्राप्त हुआ है, जिसे ईसा पूर्व छठी तथा पाँचवीं शताब्दी के स्तर का माना गया है। तो ये बोलन घाटी के कोल्डी हवा के स्थल से प्राप्त हुए हैं। सिंधु के दो स्थल कोटदीजी और अमरी प्रसिद्ध है। विशिष्ट चित्रित मृदभांड और शैलियों के लिए प्रसिद्ध है।
सिंधु सभ्यता की नगर योजना की आधार सामग्री कहाँ से प्राप्त होती है? तो मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, चान्होदड़ो, कालीबंगा, लोथल, सुरकोटदा और बनवाली से प्राप्त है। हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता को इन्हीं नामों से क्यों जाना जाता है? क्योंकि इसके प्रथम अवशेष हड़प्पा नामक स्थल से प्राप्त हुए थे तथा इसके आरंभिक स्थलों में से अधिकांश सिंधु नदी के किनारे अवस्थित थे। जिस स्थान से जो अवशेष प्राप्त हुए हैं उसी के नाम से वहाँ का नामकरण किया जाता है। भारत में प्रागैतिहासिक स्थल की खोजने की कार्य कौन करता है? तो भारतीय पुरातत्व एवं सर्वेक्षण विभाग करता है। भारतीय पुरातत्व विभाग का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो इसे अलेक्जेंडर कनिंघम को माना जाता है। है। सभी सजीव वस्तु में एक प्रकार का रेडियोधर्मी कार्बन होता है, उसे क्या कहते हैं? तो कार्बन फोर्टीन कहते हैं। कार्बन डेटिंग प्रणाली का विकास 1940 ईस्वी में किसने किया था? तो विलार्ड फ्रैंक लिबी ने किया था। में वास्तुकला का आरंभ किसने किया था? तो सिंधुवासी ने किया था। सिंधु सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता थी? तो नगरीय सभ्यता थी। चावल के उत्पादन का साक्ष्य किस स्थल से मिला है? तो लोथल और रंगपुर से मिला है। बाजरे की खेती के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो लोथल और सौराष्ट्र से मिले हैं। रागी के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो रोजडी यानी गुजरात से मिले हैं। सिंधु सभ्यता में क्रय विक्रय किस प्रकार होता था? तो वस्तु विनिमय द्वारा होता था। सिंधु सभ्यता के कार्य में पोत निर्माण एवं नावों द्वारा समुद्री व्यापार होने से पुष्ट कहाँ से साक्ष्य प्राप्त हुई है? तो लोथल के प्राप्त गोडीबाड़ा के साक्ष्य से मिले हैं। मोहनजोदड़ो में स्वास्तिक की चिन्ह मिली है। मोहनजोदड़ो के प्राप्त मुहर पर स्वास्तिक का अंकन सूर्य पूजा का प्रतीक माना जाता है। क्वेश्चन आता है कि स्वस्तिक किस पूजा के प्रतीक माना जाता है? तो सूर्य पूजा के प्रतीक माना जाता है। हिंदू धर्म में भारत में स्वास्तिक का पवित्र मांगलिक चिन्ह माना जाता है। इसे चतुर्भुज ब्रह्मा का रूप स्वीकार किया जाता है। अक्षर चिन्ह धोलावीरा से प्राप्त सिंधु लिपि के दस बड़े अक्षर जो कि प्राचीन सूचना पट के रूप में प्रयुक्त होते। यह स्थल जल प्रबंधन का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण था। सिंधु लिपि के दस बड़े अक्षर कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो ये धोलावीरा से प्राप्त हुए हैं। नर्तकी की मूर्ति मोहनजोदड़ो से प्राप्त कांस्य की बनी नर्तकी की मूर्ति सिंधु कला का सर्वश्रेष्ठ नमूना है। पूरी मूर्ति गले में पड़े हार के अलावा पूर्णतः नग्न है। सिर के पीछे उसके बालों की छोटी लटें एक बुनी हुई पट्टिका द्वारा संवारी गई है।
सिर पीछे की ओर झुकाई, आंखें झुकी हुई, दाईं भुजा कूल्हे पर टिका हुआ और बाईं भुजा नीचे लटकी हुई है। यह मूर्ति नृत्य की स्थिर मुद्रा को दर्शाती है। पक्की मिट्टी से बनाई मूर्ति को क्या कहते हैं? तो ये टेराकोटा फिगरीन कहते हैं। प्रतीक चिन्ह स्वास्तिक सूर्य उपासना के प्रतीक चिन्ह है। योगी शिव, योगी शिव योगीश्वर के प्रतीक चिन्ह है। ताबीज, ताबीज प्रजनन शक्ति का प्रतीक चिन्ह है। बैल शिव का वाहन सर्वाधिक धार्मिक महत्व वाला पशु है। बकरा बलि हेतु प्रयुक्त है। नाग पूजा हेतु प्रयुक्त है। श्रृंग शिव का रूप है। भैंसा देवता की शत्रुओं पर विजय का प्रतीक है। बैल, बकरी व भेड़ की हड्डी का ढेर पशु बलि के द्योतक है। कांस्य नृत्य की नृत्य की परिकल्पना है। युगल समाधान पति के साथ पत्नी की सती होना। सैंधव सभ्यता कांस्य युगीन सभ्यता थी। यहाँ के लोग किस धातु से प्रचलित नहीं थे? तो यहाँ के लोग लोहे से प्रचलित नहीं थे। हड़प्पा के समान आवास क्षेत्र के दक्षिण में एक ऐसा कब्रिस्तान स्थित है जिसे नाम दिया गया है तो समाधि आर थर्टी सेवन नाम दिया गया है। भारत में स्थित हड़प्पा कालीन सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल है राखी गढ़ी। हड़प्पा कालीन सभ्यता की सर्वाधिक मोहर कहाँ से प्राप्त हुई है? तो मोहनजोदाड़ो से प्राप्त हुई है। मोहनजोदाड़ो सिंधु नदी के दाहिने किनारे पर बसा हुआ है। यह सिंधु सभ्यता के शहरों में सबसे बड़ा है। तांबे की मोहरें कहाँ से मिली हैं? तो ये लोथल व देसलपुर से मिली है। मोहनजोदाड़ो व लोथल से प्राप्त मोहरों का किसका चित्र मिला है? तो ये नाव का चित्र मिला है। तांबे और कांसे की बैलगाड़ियों की आकृति कहाँ से प्राप्त है? हड़प्पा और चन्हुदड़ो से प्राप्त है। आटा पीसने की पत्थर की चक्की के दो पार्ट कहाँ से मिले हैं? तो ये लोथल से प्राप्त है। एक ही कब्र में तीन मानव कंकाल निकले हैं, ये दमदमा से प्राप्त है। एक विंध्य क्षेत्र के किस शिला स्तर के सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं? लेखहिया से मिले हैं। भारत में प्रथम पुरापाषाणिक उपकरणों की खोज करने वाला रॉबर्ट वुड्स कौन थे? तो ये भूगर्भ वैज्ञानिक थे। भूगर्भ मतलब धरती के अंदर वाले वैज्ञानिक। हड्डी से निर्मित आभूषण भारत में मध्य पाषाण काल के संदर्भ में प्राप्त हुए हैं। ये महदगा से प्राप्त हुए हैं। भीमबेटका की गुफाएं कहाँ स्थित है? तो ये अब्दुल्लागंज रायसेन में स्थित है।
भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? तो प्राग ऐतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है। कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री से पाषाण, कांस्य और लौह युग का त्रियुग विभाजन किसने किया था? तो ये थॉमसन ने किया था। भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो लहुरा देव से प्राप्त हुए हैं। मानव के साथ कुत्ते को दफनाए जाने का साक्ष्य कश्मीर में किस इस किस स्थान से मिला है? तो बुर्ज होम से मिला है। राग का टीला किस नवपाषाणिक स्थल से संबंधित है? तो ये सगन कल्लू के स्थल से संबंधित है। वह स्थल जहाँ से प्राचीनतम अस्थायी जीवन से प्रमाण मिले हैं वो मेहरगढ़ से मिले हैं। वह स्थल जहाँ से प्राचीनतम चावल के साक्ष्य मिले हैं ये कोल्ली हवा से मिले हैं, ये इलाहाबाद में है। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज था तो जौ था। नौदा टोली का उत्खनन किसने किया था? तो एच डी सांकलिया ने किया था। नौदा टोली किस राज्य से स्थित है? तो ये मध्य प्रदेश से स्थित है। वृहद पाषाण स्मारकों की पहचान की गई है तो मृतक की दफनाने के स्थान के रूप में की गई है। सर्वप्रथम मानव ने किस धातु का उपयोग किया है? तो ये तांबा का उपयोग किया है। भारतीय मानव संग्रहालय कहाँ पे है? तो भोपाल में है। मानव समाज विलक्षण है क्योंकि वह मुख्यतः आश्रित होता है तो इस संस्कृति पर आश्रित होता है। सिंधु घाटी सभ्यता को आर्यों से पूर्व रखे जाने का महत्वपूर्ण कारक है तो मृड मृंड भांड है। सिंधु घाटी की सभ्यता गैर आर्य थी क्योंकि वह नगरीय सभ्यता थी। हड़प्पा संस्कृति की जानकारी का प्रमुख स्रोत क्या है? तो पुरातात्विक खुदाई है। सिंधु घाटी के निवासियों की सभ्यता को जानने का मूल स्रोत वहाँ पाई गई वस्तु है, बर्तन, जेवर, हथियार तथा औजार है। भारत में चांदी की उपलब्ध के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो हड़प्पा संस्कृति से मिले हैं। हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों का सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ है? तो लाल रंग का उपयोग हुआ है। मोहनजोदाड़ो कहाँ पे है? तो ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। मोहनजोदाड़ो पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लड़काना जिला में सिंधु नदी के तट पर स्थित है। मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? तो आर्यों से पूर्व माना जाता है। सैंधव सभ्यता का महान स्नानागार कहाँ पर था? तो मोहनजोदाड़ो में था। रंगपुर जहाँ हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी वो सौराष्ट्र में है।
दधेरी एक परवर्ती हड़प्पाकालीन पुरास्थल है जो पंजाब में है। हड़प्पा सभ्यता का स्थल लोथल स्थित है जो गुजरात में है। सिंधु घाटी के लोग किसमें विश्वास करते थे? तो मातृशक्ति में विश्वास करते थे। सिंधु घाटी के लोग पूजा करते थे तो पशुपति की पूजा करते थे। मोहनजोदाड़ो एवं हड़प्पा की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे sir John Marshall. Sir John Marshall भारतीय पुरातत्व और सर्वेक्षण विभाग के महानिदेशक थे। सिंधु घाटी सभ्यता की खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है वो है राखल दास बनर्जी और दयाराम साहनी। हड़प्पा का उत्खनन करने वाला प्रथम पुरातात्विक जो इसके महत्व को नहीं समझ पाया था तो एक कनिंघम थे। हाथी दांत का पैमाना हड़प्पीय सभ्यता में कहाँ मिला है? तो लोथल में मिला है। बनवाली किस नदी घाटी में स्थित है? घग्गर और उसकी सहायक नदी की घाटी में स्थित है। बनवाली नामक हड़प्पाकालीन स्थल हरियाणा में है। हड़प्पा संस्कृति के संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? तो धौलावीरा से मिले हैं। हड़प्पीय नगर जो तीन भागों में विभक्त है वो धौलावीरा में है। वस्त्रों के लिए कपास की खेती का आरंभ सबसे पहले कहाँ हुआ था? तो भारत में हुआ था। सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित विख्यात विषव मुद्रा कहाँ से प्राप्त हुई थी? तो मोहनजोदाड़ो से प्राप्त हुई थी। मृण पट्टिका का उत्कीर्ण सिंहयुक्त देवता की कृति प्राप्त हुई है तो कालीबंगा से प्राप्त हुई है। कौन सी सभ्यता नील नदी के तट पर पनपी है? तो मिस्र सभ्यता पनपी है। लेखन कला की उचित प्रणाली विकसित करने वाला प्रथम प्राचीन सभ्यता कौन थी? सुमेरिया सभ्यता थी। सुमेरिया सभ्यता के लोग प्राचीन विश्व के प्रथम लिपि आविष्कार करता थे। उत्खनन 1921 ईस्वी में हुआ था और इसका उत्खनन श्री दयाराम साहनी एवं माधव स्वरूप वत्स थे और ये रावी नदी के तट पे है और स्थिति पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में मोंटगोमरी इस जिले में स्थित है। दूसरा है मोहनजोदाड़ो। मोहनजोदाड़ो का खोज 1922 ईस्वी में हुआ था और इसकी खोजकर्ता राखल दास बनर्जी हैं और ये सिंधु नदी के तट पे है। ये अभी फ़िलहाल पाकिस्तान के सिंध प्रांत में लड़काना जिले में है। सुतकांडे डोर ये इसकी उत्खनन वर्ष उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी एवं उन्नीस सौ बासठ ईस्वी है। इसकी उत्खनन करता है आरेंज स्टाइल और जॉर्ज डेलर्स और ये है दासक नदी के तट पे। ये अभी बलूचिस्तान यानी पाकिस्तान में है।
चौथा है रंगपुर। रंगपुर की खोज 1931 से 34 ईस्वी में हुई थी और इसकी खोजकर्ता माधव स्वरूप वत्स हैं और ये भादर नदी के तट पे है और ये वर्तमान में गुजरात में स्थित है। चान्हूदड़ो, इसकी खोज उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में हुआ था और इसका उत्खनन करता मौर्य हैं और ये सिंधु नदी के तट पे है और ये अभी फिलहाल सिंध पाकिस्तान में स्थित है। रोपड़, रोपड़ की खोज 1955 से छप्पन ईस्वी में हुई थी और इनके खोजकर्ता यज्ञदत्त शर्मा हैं और ये सतलज नदी के तट पे है। ये अभी भारत में यानी पंजाब में स्थित है। कोट दीजी, इसकी खोजकर्ता 1955 से संतावन ईस्वी में हुआ था और इसकी खोजकर्ता फजल अहमद खां है। ये सिंधु नदी के तट पे है, प्रांत का खैरपुर नगर में अभी वर्तमान में स्थित है। आलमगीरपुर उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में इसकी खनन उत्खनन हुई थी और इसकी भी खोजकर्ता यज्ञदत्त शर्मा है और ये हिंडन नदी के तट पे है। ये अभी यूपी में मेरठ के वर्तमान में स्थित है। लोथल, लोथल की खोज 1955 से बासठ ईस्वी में हुई थी और इसकी खोजकर्ता एस आर राव हैं और ये घाघरा नदी के तट पे है। ये गुजरात अहमदाबाद में स्थित है। कालीबंगा, कालीबंगा की खोज उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में हुई थी और इसकी उत्खननकर्ता बी बी लाल और बी के थापर है और ये घाघरा के तट पे स्थित है और ये हनुमानगढ़ राजस्थान में वर्तमान में स्थित है। मालवन, मालवन की उत्खनन वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में हुई थी और इसकी खोजकर्ता आलिवन है और ये ताप्ती नदी के तट पर स्थित है, अभी वर्तमान में गुजरात में स्थित है। सुरकोटदा खनन वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में है और इसका उत्खननकर्ता यशदत्त शर्मा है और ये भी ताप्ती नदी के तट पे है और ये भी कच्छ गुजरात में स्थित है। बनवाली, बनवाली की खोज उन्नीस सौ तिहत्तर से चौहत्तर ईस्वी में हुई थी और इसकी खोजकर्ता रविंद्र सिंह बिष्ट है और ये घाघरा नदी के तट पे है और ये अभी वर्तमान में हिसार हरियाणा में स्थित है। प्राचीन नदी एवं उनके वर्तमान नाम। सिंधु नदी का वर्तमान नाम सिंधु, नीरा का वर्तमान नाम गंडक नदी है, गोमल नदी का वर्तमान नाम गोमती नदी है, कुंभा का काबुल नदी है, सुवस्तु का सुवास्त नदी है, परुसनी का रावी नदी है, विस्ता का झेलम नदी है, आसिकनी का चिनाब नदी है, सतुद्री का सतलज नदी है, मरु मरुध्रवदा का मरुद्वार नदी है, विपाशा का व्यास नदी है, सोमा का सो सोहान नदी है और सरस्वती का घाघरा या घनघर नदी है। हड़प्पा संस्कृति के पतन के कारण मत सूद और अग्रवाल का मत है, जिन्होंने बोला था कि नदी की सूखता के कारण हड़प्पा संस्कृति का पतन हो गया था। लैम्बिक का मत है नदी तंत्र के कारण इसका पतन हुआ था।
जलवायु परिवर्तन के कारण आर एल स्टीन और ए एन घोष के मत हैं, जिन्होंने बोला था कि जलवायु परिवर्तन के कारण हड़प्पा संस्कृति के पतन हुआ था। प्राकृतिक आपदा के कारण के यू आर कैनेडी ने बोला था और भूकंप के कारण रेइस ने बोला था और था फेयर सर्विस ने बोला था कि परिस्थिति असंतुलन हो गया था जिसके कारण हड़प्पा संस्कृति का पतन हो गया था। आर मर्टिमर व्हीलर के आर्यों का आक्रमण के कारण हड़प्पा संस्कृति का पतन हो गया था। गार्डन चाइल्ड और स्टुअर्ट पीटक ने बोला था कि बाह्य आक्रमण के कारण भी हड़प्पा संस्कृति का पतन हो गया था। आई होप सो कि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो। ये MASTER VIDEO है और इसका PART-2 भी बहुत जल्द मैं लेकर आऊँगी और नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.